मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी बेहतर होंगे। अभी अभी ठीक एक घंटे पहले और एक घंटे पाँच मिनट पहले एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आरआरबी के वेबसाइट पे डाली गई है और जिसमें वैसे विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने RRB M I C N three oblique two thousand nineteen का एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, जिन्होंने नहीं दिया है उनके लिए खुशखबरी नहीं है, जिन्होंने दिया है those candidates who had appeared in the RRB MI CEN 3 oblique 19 examination, उनका आंसर की भी आ चुका है और उसके बाद फंड ट्रांसफ़र की बात आई है ऑफिशियली। ऑफिशियली आपको सूचित किया गया है कि जिन्होंने भी आरआरबी एमआई की परीक्षा दी थी उनके खाते में जो चार सौ रुपये हैं, जो जनरल कैटेगरी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं, उनके खाते में चार सौ रुपये ट्रांसफ़र किए जाएंगे। और जो SC, ST, female, PWBD और एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास से बिलोंग करते हैं उनके खाते में ढाई सौ रुपये क्रेडिट किए जाएंगे। और रेलवे ने एक और फैसिलिटी आपको दी है वैसे विद्यार्थियों को जिन्होंने एमआई की परीक्षा दी थी कि आप सभी अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स को मॉडिफाई कर सकते हैं, क्योंकि दो साल पहले फॉर्म भरा गया था और उस समय कई बच्चों ने हो सकता है कैफ़े से फॉर्म भरा हो या किसी और के अकाउंट से फॉर्म भरा हो, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशंस हुए हैं इन दो सालों में। तो ऐसी स्थिति में रेलवे आपको एक मौका दे रही है, एक लिंक दे रही है जिसमें आप बैंक को मॉडिफाई कर सकते हैं, बैंक अकाउंट डिटेल को सुधार सकते हैं, जिससे कि ये पैसा सुरक्षित आपके अकाउंट में जाए। और ऐसा करने के लिए रेलवे ने आपको वन टाइम अपॉर्चुनिटी दी है, यानी एक ही बार आपको मौका मिलेगा। और इससे संबंधित जो लिंक है वो 2 मार्च 2021 को यानी कल से एक्टिवेट होगा सुबह 10 बजे से लेकर, और ये 17 मार्च 2021 को शाम 5 बजे तक रहेगा। यानी 2 मार्च से 17 मार्च के बीच में आप अपने बैंक अकाउंट को मॉडिफाई कर सकते हैं, बैंक अकाउंट डिटेल्स, नया बैंक अकाउंट डिटेल्स दे सकते हैं, जिससे कि आपके खाते में चार सौ रुपये जो जनरल कैटेगरी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं और जो SC, ST, OBC, sorry SC, ST और एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास या पीडब्ल्यूबीडी या वोमेन कैटेगरी है, फीमेल कैटेगरी है, उनके खाते में ढाई सौ रुपये दिए जाएंगे। और ऐसा ही होगा RRB NTPC के साथ भी, जब उसका आंसर की आ जाएगा सीबीटी वन का, उसके बाद एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, सेम इंफॉर्मेशन रहेगा। लेकिन ये ध्यान रहे कि ये ऐसे परीक्षार्थियों के लिए है जिन्होंने परीक्षा दी है, जिन्होंने परीक्षा नहीं दी है उनको ये लाभ नहीं मिलेगा। Thank you.